हेलो बच्चों, let's read this question. The question says a thin ring of radius r meter has charge q coulomb uniformly spread on it. The ring rotates about its axis with a constant frequency f revolution per second. The value of magnetic induction in Weber per meter square at the center of the ring is. तो क्वेश्चन में हमें कहा है एक थिन रिंग है जिसकी radius है आर और उस पर charge q uniformly spread किया गया। तो जो रिंग है वो अपनी axis के अबाउट रोटेट कर रही है with the frequency of F. तो हमें magnetic induction की वैल्यू बतानी है at the centre of the ring. तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो की कंसेप्ट होगा, the key concept of this question is magnetic induction. Magnetic induction. अब हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है? हमें क्वेश्चन में एक रिंग गिवन है। इस रिंग पर जो charge q uniformly spread किया गया, ये charge q uniformly spread हुआ इस रिंग के सरफेस पर, राइट। अब इस और ये जो रिंग है ये अपने axis के अबाउट, मान लीजिए ये इसकी सेंट्रल axis है, इस axis के अबाउट रोटेट कर रही है, ठीक है। तो इस रोटेशन की वजह से इसके इस सेंटर पॉइंट पर ओ पर कितना magnetic field induce होगा ये हमें बताना है। तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम वो जो charge q है, उस वो जो charge q जो रोटेट कर रहा है उसकी वजह से जो करंट प्रोड्यूस होगा वो करंट फाइंड आउट कर लेते हैं। अब करंट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है Q बाई टी, ठीक है। Q charge उसे दिया गया और T उसका मान लो टाइम पीरियड है, तो वन बाई टी जो होता है वो frequency के इक्वल होता है, ठीक है। जो frequency होती है that is equal to one by T. तो ये करंट कितना हो जाएगा, क्यू एफ हो जाएगा करंट। अब हम magnetic field का फॉर्मूला लगाते हैं, B is equal to mu naught I by two R, mu naught I upon two R. तो ये हो जाएगा म्यू नॉट आई की वैल्यू हम पुट करें Q F upon two R. ये हमारा magnetic field आ जाएगा जो कि सेंटर ऑफ द रिंग पर इंड्यूस होगा। तो ये हमारा आंसर होगा Q naught F upon two R. अब आइए ऑप्शंस को चेक करते हैं। तो ऑप्शंस के according mu naught Q F by two R, तो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा, तो फर्स्ट ए ऑप्शन करेक्ट है। I hope you will understand this question.